प्रथान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी के दूर दर्शी नेद्रित्व में भारत को उच्छ तकनीक क्षेत्र में दुनिया के विखसित देशों के समकक्ष लाने और संबंधित और ओद्योगिक शेत्रों में आत्म निर्भर बनाने का द्रिन निश्य निहित है आज का नया भारत जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान के साथ ही जय अनुसंधान का आखवान करते हुई आगे बढ़ रहा हूँ इस संदर्भ में रेर अर्थ तत्व विशेश महत्व रखते हैं रेर अर्थ तत्व, स्वच उर्जा, कंजूमर एलेक्ट्रोनिक्स, मोटर, बैटरियों सहित, अनेक अती विशिष्ट क्षेत्रों में अपरिहारे रूप से प्रयुक्त होने के कारण अत्यधिक मूल लिवान होते हैं इनके महत्वपून उपयोगों में से एक समैरियम कोबॉल्ट स्थाई चुम्बकों का उतबादन है समेरियम कोबॉल्ट स्थाई चुम्बकों में असाधारन गुण होते हैं जो इन्हें रक्षा, अंतरिक्ष और पर्मानों उर्जा जैसे सामरिक खित्रों में उपियोग के अनुकूर बनाते हैं स्थाई चुम्बकों का आयात प्रायह, प्रतिबंधों और आपूर्ती अवरोधों से प्रभावित रहता है क्यूंकि इन्हें बनाने की तक्नीक विश्व के कुछ विशेश देशों के पास ही उपलब्ध है प्रधान मंत्री श्रीन नरेंद्र मोदी के सक्षम निद्रित्व में भारत सरकार के समन्वित प्रयासों और लक्षियोन मुख समग्र सरकार के द्रिश्टिकों ने भारत को आत्म निर्भर बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है परिणाम स्वरूप रेर अर्थ चुम्बुकों के क्षेत्र में भारत अब पूरी तरह से स्वदेशी सामगरी और प्रोध्योगी की का उपयोग करके और द्योगिक पैमाने पर समेरियम कोबॉल्ट स्थाई चुम्बुकों के उत्पादन की जटिल तकनीक में महारत हासिल कर चुका है विकसित की गई इस प्रोध्योगी की को आधार बना कर विशाका पठनम के अच्चिता पुरम स्थित बीए आर्सी कैम्पस में परमानों उर्जा विभाग की एक उध्योगिक इकाई IREL India Limited द्वारा एक आधुनिक Rare Earth Permanent Magnet Plant की स्थापना की जा रही है जहां प्रतिवर्ष 3,000 किलोग्राम समैरियम कोबॉल्ट मैगनेट का उत्पादन किया जा सकेगा 197 करोड रुपे की लागत से बना ये प्लांट सामरिक क्षेत्रों के लिए समैरियम कोबॉल्ट Rare Earth Permanent Magnet की निरंतर उपलब्धता सुनिश्चित करेगा Rare Earth Permanent Magnet Plant की स्थापना उच्च प्रोध्योगी की क्षेत्र में भारत को आत्म निर्भर बनाने की दिशा में एक महत्वपून कदम है